लास्ट क्लास में हमने आइसो स्पिन क्वांटम नंबर को पढ़ा था। उसके आगे है आइसो स्पिन Conservation Law. और इस आइसो स्पिन Conservation Law के अनुसार हमने जितनी भी फंडामेंटल इंटरेक्शन पढ़ी थी उनमें आइसो स्पिन Conservation Law लागू होता है, लेकिन सब में नहीं। हमने चार प्रकार की इंटरेक्शन पढ़ी थी, उन चार में से इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंटरेक्शन और वीक इंटरेक्शन, इनमें इस आइसो स्पिन Conservation Law की पालना नहीं होती। इसकी पालना केवल स्ट्रॉन्ग इंटरेक्शन और ग्रेविटेशनल इंटरेक्शन में ही होती है, इसीलिए इसको एप्रोक्सीमेशन Conservation Law कहते हैं। उसके आगे है कि आइसो स्पिन के थर्ड कंपोनेंट का Conservation Law, और इस नियम के अनुसार स्ट्रॉन्ग इंटरेक्शन और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंटरेक्शन, इन इंटरेक्शन में आइसो स्पिन के थर्ड कंपोनेंट जो है वो कंजर्व रहता है, कांस्टेंट रहता है, किसी भी रिएक्शन होने से पूर्व और रिएक्शन होने के बाद। यहाँ पर एक एग्जांपल दिया है, पाई मेसॉन और न्यूक्लियन के बीच की रिएक्शन है और प्रोडक्शन के रूप में सिग्मा पार्टिकल और के मेसॉन का प्रोडक्शन है। यहाँ पर अगर रिएक्शन से पूर्व जो पार्टिकल है एलिमेंट्री पार्टिकल, उनके आइसो स्पिन के थर्ड कंपोनेंट का मतलब है इसकी आवेश अवस्था, और अगर उसका टोटल निकालें तो वो टोटल आता है माइनस वन प्लस हाफ, और रिएक्शन के बाद में अगर इसका टोटल निकालें तो वो भी आता है minus one plus half. It mean reaction से पूर्व और रिएक्शन के बाद आइसो स्पिन के थर्ड कंपोनेंट कंजर्व है, कांस्टेंट टोटल वैल्यू। हमने इसके पहले पढ़ा है isospin Conservation Law. Isospin Conservation Law को देखें तो वो isospin Conservation Law electromagnetic interaction में फॉलो नहीं होता।
लेकिन थर्ड कंपोनेंट में देखें तो थर्ड कंपोनेंट में इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंटरेक्शन जो है, थर्ड कंपोनेंट जो है वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंटरेक्शन में इसकी पालना होती। तो ध्यान रहे, आइसोस्पिन Conservation Law जो है उसकी पालना इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंटरेक्शन में नहीं होती है, लेकिन आइसोस्पिन के थर्ड कंपोनेंट के Conservation Law की पालना इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंटरेक्शन में होती है। उसके आगे जो अपना नेक्स्ट टॉपिक है या Conservation Law है वो है विचित्रता का अर्थ और इसके संरक्षण नियम। और यह संरक्षण नियम पढ़ने से पहले हम एक क्वांटम नंबर पढ़ेंगे और वो क्वांटम नंबर है hypercharge quantum number. Hypercharge quantum number number. अब हाइपरचार्ज क्वांटम नंबर क्या है? हमने थोड़ी देर पहले आइसोस्पिन क्वांटम संख्या पढ़ी थी और उसको हमने कैपिटल I से रिप्रेजेंट किया था। तो किसी दी गई आइसोस्पिन क्वांटम संख्या के लिए, अब आइसोस्पिन क्वांटम संख्या i is equal to zero हो सकती है, i is equal to half हो सकती है और i is equal to one हो सकती है, जो हमने सिंगलेट, डबलेट और ट्रिपलेट के लिए जैसे हमने इसको परिभाषित किया था। तो इनमें से कोई भी आइसोस्पिन क्वांटम नंबर अपने को दिया हुआ हो और उस आइसोस्पिन क्वांटम नंबर के लिए जितनी भी आवेश अवस्थाएँ संभव होती है, जिसको हम जैसे मान लेते हैं डबलेट के लिए, और डबलेट का एग्जाम्पल है जैसे न्यूक्लियॉन। अब न्यूक्लियॉन की कितनी आवेश अवस्थाएँ होगी, वो आवेश अवस्थाएँ हैं एक तो प्रोटॉन और एक न्यूट्रॉन। पाई मेसोन की देखें, जिसके लिए आइसोस्पिन ट्रिपलेट स्टेट के लिए वन है और एग्जाम्पल के रूप में पाई मेसोन है। तो पाई मेसोन की आवेश अवस्थाएँ जो है वो है पाई प्लस, पाई नॉट और पाई माइनस, तीन अवस्थाएँ। तो किसी भी आइसोस्पिन क्वांटम नंबर के लिए जितनी आवेश अवस्थाएँ होती है उन आवेश अवस्थाओं के संगत जो पार्टिकल है, जैसे यहाँ पर प्रोटॉन और न्यूट्रॉन, यहाँ पर पाई प्लस, पाई नॉट और पाई माइनस के संगत जो पार्टिकल है उनके माध्य आवेश, माध्य आवेश का अर्थ है यहाँ प्रोटॉन और न्यूट्रॉन के आवेश का मीन, मध्य, यहाँ पाई प्लस, पाई नॉट और पाई माइनस जो पार्टिकल है उनके आवेश का माध्य, उस माध्य के दुगने को हाइपर चार्ज कहते हैं। एग्जाम्पल के रूप में यहाँ पर इस डबलेट वाली कंडीशन में देखें तो प्रोटॉन पर चार्ज कितना होता है प्लस वन, न्यूट्रॉन पर चार्ज कितना होता है जीरो, माध्य ले लीजिए और उसका डबल कर दीजिए, मल्टीप्लाई बाय टू, तो वैल्यू आती है अपने पास वन। तो आइसोस्पिन क्वांटम संख्या i is equal to half के लिए, जिसमें प्रोटॉन और न्यूट्रॉन हमने पार्टिकल लिए हैं, न्यूक्लियॉन लिए हैं, उसका हाइपर चार्ज कितना है, उसका हाइपर चार्ज है वन। पाई पार्टिकल के लिए देखें तो इसमें चार्ज है प्लस वन, ज़ीरो और माइनस वन, इनका माध्य ले जीरो आएगा और उसको दो से मल्टीप्लाई कर दें तो भी वैल्यू जीरो मिलेगी। तो इस पाई मेसोन का जो हाइपर चार्ज है वो है जीरो। इस हाइपर चार्ज को हम लिखते हैं कैपिटल वाई से। तो ये हुआ अपना hyper charge quantum number. Define कैसे करेंगे कि किसी दी गई आइसोस्पिन क्वांटम संख्या आई के लिए जितनी आवेश अवस्थाएँ संभव होती है, जितनी आवेश अवस्थाएँ संभव होती है उनके संगत सभी कणों की माध्य आवेश संख्या के दुगुने को हाइपर चार्ज कहते हैं। तो ये तो हुआ अपना हाइपर चार्ज क्वांटम नंबर। ये अपने आगे के टॉपिक में आएगा। आगे के टॉपिक जैसे हमने स्ट्रेंज क्वांटम नंबर या विचित्रता का अर्थ क्या है उसमें लेंगे, और आगे गेलमान निशिजमा फॉर्मूला भी आएगा, उसमें भी अपने ये काम में आएगा। अब हम लेते हैं स्ट्रेंज क्वांटम नंबर। अर्थ को पढ़ने से पहले स्ट्रेंज क्वांटम नंबर लेंगे, और ये जो स्ट्रेंज क्वांटम नंबर है ये strange quantum number strange particle के लिए डिफाइन किया गया, विचित्र कणों के लिए डिफाइन किया गया, स्ट्रेंज, स्ट्रेंज पार्टिकल के लिए।
इसे हम कैपिटल एस के द्वारा रिप्रेजेंट करते हैं। स्ट्रेंज क्वांटम नंबर जो है उसको हम कैपिटल एस के द्वारा डिफाइन करते हैं। अब स्ट्रेंज पार्टिकल के लिए तो कोई ना कोई क्वांटम नंबर होगा, लेकिन जो नॉन स्ट्रेंज एलिमेंट्री पार्टिकल है या अविचित्र मूल कण है उनके लिए इस स्ट्रेंज क्वांटम नंबर की वैल्यू जो है वो सदैव जीरो होती, वो सदैव जीरो होती। साथ ही स्ट्रेंज पार्टिकल और जो हेवी पार्टिकल है उनके लिए इसकी वैल्यू जीरो नहीं होती, उसकी कोई ना कोई वैल्यू रहेगी, चाहे वो S is equal to minus one रहो, चाहे माइनस टू रहो और चाहे माइनस थ्री रहो। तो यहाँ पर हमने अभी दो क्वांटम नंबर पढ़े, एक हाइपर चार्ज क्वांटम नंबर और दूसरा स्ट्रेंज क्वांटम नंबर। उसके बाद में हम लेते हैं कि इस स्ट्रेंजनेस का क्या अर्थ है, कि इसको विचित्र कण, एलिमेंट्री पार्टिकल को विचित्र कण क्यों कहा गया, और उसके पीछे का रीजन यह है कि एक्सपेरिमेंट के द्वारा यह देखा गया, जो एक्सपेरिमेंट किए गए उन एक्सपेरिमेंट के द्वारा यह देखा गया कि एक तो के मेसोन पार्टिकल, के मेसोन पार्टिकल और दूसरा हाइपरॉन। अब हाइपरॉन के रूप में सिग्मा हो सकता है, जाई हो सकता है, जो भी है हाइपरॉन पार्टिकल, सिग्मा हो, जाई पार्टिकल हो, लैम्डा हो और अन्य हो, कि इन एक्सपेरिमेंट के द्वारा यह देखा गया कि इनकी के मेसोन व हाइपरॉन का जो बिहेवियर है वह कुछ स्ट्रेंज होता है। अब स्ट्रेंज क्या होता है कि ये जो के मेसोन और हाइपरॉन है ये सदैव पेयर में या इनका उत्पादन जो है सदैव पेयर में होता है। कि ये जो के मेसोन है और हाइपरॉन जो है इनका उत्पादन सदैव एक साथ होता है और इनका जो प्रोडक्शन है वो प्रोडक्शन सदैव स्ट्रॉन्ग इंटरेक्शन के द्वारा होता है। स्ट्रॉन्ग इंटरेक्शन यदि इनका प्रोडक्शन जो है वो स्ट्रॉन्ग, स्ट्रॉन्ग इंटरेक्शन के द्वारा होता है तो जो इनका डीके है, इनका डीके जो है प्रोडक्शन होने के बाद में वह बहुत तेज़ी से होना चाहिए, स्पीडली डीके जो है वह तेज़ी से होना चाहिए। लेकिन इनका जो डीके है वो तेज़ी से न होकर के बहुत धीरे धीरे होता है, अर्थात वीक इंटरेक्शन के द्वारा होता है, वीक इंटरेक्शन के द्वारा। एक्सपेरिमेंट द्वारा क्या देखा गया कि के मेसोन और हाइपर हाइपरॉन का जो व्यवहार है वो कुछ अलग अलग क्या है कि इनका प्रोडक्शन जो है वो तो सदैव स्ट्रॉन्ग इंटरेक्शन के द्वारा होता है। यदि इनका प्रोडक्शन स्ट्रॉन्ग इंटरेक्शन के द्वारा होता है तो इनका डीके बहुत तेज़ी से होना चाहिए, लेकिन इनका डीके तेज़ी से न होकर के बहुत धीरे धीरे होता है, अर्थात वीक इंटरेक्शन के द्वारा होता है। तो इन पार्टिकल का ये जो विचित्र व्यवहार है, इस विचित्र व्यवहार के कारण ही इनको विचित्र कण कहा गया है, इनको स्ट्रेंज पार्टिकल कहा गया है। इसलिए इन पार्टिकल के लिए अलग से एक क्वांटम नंबर डिफाइन करना पड़ा, जिसको हमने थोड़ी देर पहले कहा है स्ट्रेंज क्वांटम नंबर, और उसको हमने कैपिटल एस के द्वारा निरूपित किया है। तो ये हुआ विचित्रता का अर्थ। अब आगे इसमें एक पार्ट और है इसी में ही, और वो है गेलमान निशिजिमा फॉर्मूला। ये कई बार एग्जाम में इसको पूछते भी है कि गेलमान निशिजिमा फॉर्मूला क्या है। और गेलमान निशिजिमा फॉर्मूला जो है वो दो साइंटिस्ट थे, ये गेलमान और निशिजिमा ने, इन दोनों ने मिलकर के दिया। और किस लिए दिया कि अभी जो हमने कुछ देर पहले स्ट्रेंज पार्टिकल के बारे में पढ़ा है, उन पार्टिकल के स्ट्रेंज बिहेवियर की व्याख्या करने के लिए, जो उनका स्ट्रेंज बिहेवियर था <clears throat> उसकी व्याख्या करने के लिए इन्होंने एक विचित्र क्वांटम संख्या को परिभाषित किया। और किस रूप में परिभाषित किया, वो था ये y is equal to B plus S, और यहाँ से विचित्र क्वांटम संख्या की वैल्यू निकाले तो वो आती है S is equal to y minus B।
Y यहाँ पर अपना क्या है, अभी थोड़ी देर पहले पढ़ा, Y यहाँ पर है हाइपर चार्ज, हाइपर चार्ज। और B जो है वो B क्या है, बेरियन नंबर, ये भी हम पहले पढ़ चुके, बेरियन नंबर। तो गेलमोन और निशिजिमा ने स्ट्रेंज पार्टिकल के स्ट्रेंज बिहेवियर की व्याख्या करने के लिए स्ट्रेंज क्वांटम नंबर को इस प्रकार से परिभाषित किया, S is equal to Y minus B. अब यहाँ पर ये जो हाइपर चार्ज है, इस हाइपर चार्ज को हम पहले पढ़ चुके हैं और उस हाइपर चार्ज की अगर वैल्यू निकालें तो वो हाइपर चार्ज की वैल्यू आती है y is equal to two Q minus I three. यहाँ Q charge है और I three जो है वो आइसो स्पिन का थर्ड कंपोनेंट, आइसो स्पिन का थर्ड कंपोनेंट। इस y की वैल्यू अपन इस फॉर्मूले में फिट करें तो फिट करने पर लास्ट में वैल्यू आती है अपने पास s is equal to two, solve करने के बाद की वैल्यू लिख रहा हूँ मैं, q minus I three minus B by two. तो ये जो फॉर्मूला आया लास्ट में, इसको हम गेलमोन निशिजिमा फॉर्मूला कहते हैं, इसको हम गेलमोन निशिजिमा फॉर्मूला कहते हैं। तो ये तो हुआ अपना hypercharge quantum number, strange quantum number, strangeness का क्या मीनिंग है और साथ ही गेलमान निशिजिमा फॉर्मूला क्या है। उसके बाद में यहाँ पर एक ये टेबल दी गई है और टेबल में कुछ पार्टिकल्स दिए गए हैं। उन पार्टिकल में मेसोन पार्टिकल और बेरियन पार्टिकल हैं। ऊपर मेसोन पार्टिकल दिए हैं और फिर नीचे ये बेरियन पार्टिकल दिए, और साथ में ही इनके आइसोस्पिन का थर्ड कंपोनेंट कितना कितना है, बेरियन नंबर कितना है, स्ट्रेंज क्वांटम नंबर कितना है और हाइपर चार्ज कितना है। तो इस टेबल के द्वारा हम मेसोन और बेरियन की जो तीन क्वांटम नंबर हैं, कौन कौन से, आइसोस्पिन का थर्ड कंपोनेंट, स्ट्रेंज क्वांटम नंबर और हाइपर चार्ज क्वांटम नंबर, इनको हम आसानी से देख सकते हैं या कैलकुलेट कर सकते हैं। बेरियन नंबर तो बेरियन पार्टिकल के लिए पहले से डिफाइन है कि बी इज इक्वल टू सबके लिए वन होता है और मेसोन पार्टिकल के लिए इसकी वैल्यू जीरो होती है। उसके आगे है स्ट्रेंजनेस का Conservation Law. तो ये स्ट्रेंज, स्ट्रेंजनेस का जो Conservation Law है वो केवल स्ट्रॉन्ग इंटरेक्शन और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंटरेक्शन में ही लागू होता है और इसके अनुसार जो भी अभिक्रिया हो स्ट्रॉन्ग इंटरेक्शन की और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंटरेक्शन की, उसमें रिएक्शन से पूर्व और रिएक्शन के बाद टोटल स्ट्रेंजनेस कांस्टेंट रहती है या टोटल स्ट्रेंज क्वांटम नंबर जो है वो कांस्टेंट रहता है। तो ये हुआ आज अपना स्ट्रेंज क्वांटम नंबर से संबंधित क्वांटम नंबर कौन-कौन से आए और इसका Conservation Law. नेक्स्ट टॉपिक जो है अब हम नेक्स्ट क्लास में देखेंगे।